हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो यहाँ पे हम ऑप्शंस ट्रेडिंग के ऊपर एक और वीडियो बनाने जा रहे हैं। लास्ट वीडियो मैंने आपको बताया था कि ऑप्शंस बाइंग के लिए बेस्ट टाइम क्या होता है, तो वहाँ पे हमने कौन से टाइम पे आपको ऑप्शंस बाइंग करना उसके बारे में हमने डिटेल से स्टडी किया था। लेकिन उस टाइम में भी आपको कब ऑप्शंस बाइंग करना है और कब आपको ऑप्शंस बाइंग नहीं करना है वो हम आपको इस वीडियो में डिटेल से बताने जा रहे हैं। तो अगर आप ऑप्शंस ट्रेडिंग करते हैं या फिर ऑप्शंस ट्रेडिंग को लेके सीखना चाहते हैं तो आप इस वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहें, क्योंकि यहाँ पे हम ऑप्शंस से रिगार्डिंग बहुत सारे कॉन्सेप्ट को डिटेल से स्टडी करने जा रहे हैं और यहाँ पे आप ऑप्शंस बाइंग में कैसे ट्रेड करना है वो भी आपको कॉन्सेप्ट क्लियरिटी के साथ समझ में आ जाएगा। सो, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन जरूर दबा दीजिए ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप वीडियो को मिस ना करें। सो, यहाँ पे जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपको बताऊंगा कि कब हमें ऑप्शंस बाइंग करना है और कब हमें ऑप्शंस बाइंग नहीं करना है, क्योंकि मोस्टली लोग ऑप्शंस बाइंग करते हुए प्रॉफिट नहीं बना पाते हैं। उनके पास प्रॉब्लम ये होता है टाइम डिके का, और वो सही जगह नहीं फाइंड कर पाते हैं जहां पे ऑप्शंस बाइंग करना चाहिए। तो ये वीडियो देखने के बाद आपको वो कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा कि कब हमें ऑप्शंस बाइंग नहीं करना है, यानी जब मार्केट में आपको लो वॉलेटिलिटी देखने को मिले, यानी मार्केट में जब हमें कम मोमेंटम देखने को मिले, मार्केट में मूवमेंट कम देखने को मिले, उस टाइम पे हमें ऑप्शंस बाइंग नहीं करना है, क्योंकि उस टाइम पे ऑप्शंस का प्रीमियम तेजी से डिके होता है और मार्केट अगर आपके फेवर में भी थोड़ा बहुत मूव किया तो आप प्रॉफिट नहीं बना पाओगे, अल्टीमेटली आप नुकसान में ही रहोगे। तो सबसे पहला है कि मार्केट में जब लो वॉलेटिलिटी देखने को मिले, लो मोमेंटम आए, उस टाइम पे ट्रेडिंग नहीं करना है। दूसरा पॉइंट है कि जब आपका विक्स कूलिंग डाउन हो रहा, यानी जब आपका विक्स नीचे आ रहा हो, विक्स नीचे आने का मतलब क्या है कि अल्टीमेटली वॉलेटिलिटी डिक्रीज होगा और मार्केट में मोमेंटम की कमी आएगी। और ऑप्शंस बाइंग, अगर आप ऑप्शंस बाइंग कर रहे हैं तो आपको मार्केट में मोमेंटम चाहिए, तभी आप मार्केट से प्रॉफिट बना सकते हैं। तो ये दो टाइम पे आपको ऑप्शंस बाइंग अवॉइड करना। अब बहुत सारे लोगों को ये कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आओगा कि लो वॉलेटिलिटी कब होता है और विक्स कूलिंग डाउन कब करता है। तो चलिए चार्ट पे चलते हैं और इस कॉन्सेप्ट को यहाँ पे हम समझते हैं। तो यहाँ पे अब हम चार्ट पे आ गए और अब मैं आपको चार्ट पे बताऊंगा कि कब हमें ऑप्शंस बाइंग करना है और कब हमें ऑप्शंस बाइंग नहीं करना है। सबसे पहले मैं टाइम फ्रेम की बात कर लूँ तो यहाँ पे हम 30 मिनट का टाइम फ्रेम ले रहे हैं। तो आप जिस भी टाइम फ्रेम में ऑप्शंस ट्रेडिंग करते हैं उस टाइम फ्रेम को आप प्रेफर कर सकते हैं, 5 मिनट हो या 15 मिनट हो या फिर 30 मिनट हो।
तो यहाँ पे हमने एक इंडिकेटर को ऐड किया, उसका नाम है बॉलिंजर बैंड। तो जब भी आप ऑप्शंस ट्रेडिंग करते हैं तो इस इंडिकेटर को आप जरूर ऐड कर लीजिए, क्योंकि ऑप्शंस ट्रेडिंग में ये आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है। और आप जो भी कोई ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करते हैं वहाँ पे आपको ये आसानी से अवेलेबल हो जाएगा और आप इसको ऐड कर सकते हैं इंडिकेटर सेक्शन में जाके। तो यहाँ पे देखिए, अब बॉलिंजर बैंड में हमें क्या करना है। सबसे पहले हमें कब ऑप्शंस में ट्रेडिंग नहीं करना है। तो जब भी देखना है कि बॉलिंजर बैंड आपका नैरो हो जाए, यानी बॉलिंजर बैंड एक रेंज के बीच में ट्रेड कर रहा हो, काफ़ी पतला हो गया बॉलिंजर बैंड, तो देख सकते हैं इस पार्टिकुलर पोर्शन में क्या करना हमें ऑप्शंस बाइंग अवॉइड करना है। अब इस पार्टिकुलर पोर्शन में हमें क्यों ऑप्शंस बाइंग अवॉइड करना है, इसलिए अवॉइड करना है क्योंकि यहाँ पे मार्केट आपका पार्टिकुलर रेंज में ही ट्रेड कर रहा है और यहाँ पे चाहे आप कॉल ऑप्शंस बाई कर लो या फिर पुट ऑप्शंस बाई कर लो, ऑप्शंस का प्रीमियम तेजी से डिके होगा और अल्टीमेटली आप नुकसान में रहोगे। मतलब यहाँ पे है कि आप सही ट्रेड लेकर भी लॉस में ही रहोगे, चाहे आप सही ट्रेड लो चाहे गलत ट्रेड लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, आप अल्टीमेटली नुकसान में ही रहोगे। इसलिए हमें जब मार्केट आपका रेंज में मूव करता हुआ दिखे, जब मार्केट में वॉलेटिलिटी कम हो, तो उस टाइम पे ऑप्शंस बाइंग अवॉइड करना है। और ये जो बॉलिंजर बैंड है ये हमें वॉलेटिलिटी को डिनोट करता है, यानी जब बॉलिंजर बैंड का रेंज पतला हो जाए तो उस टाइम पे मार्केट में हमें कम वॉलेटिलिटी देखने को मिलता है, और जब देखिए इसका रेंज ज़्यादा हो तो यहाँ पे हमें हाई वॉलेटिलिटी देखने को मिलता है। तो यहाँ पे जो वॉलेटिलिटी है वो ज़्यादा हाई है, लेकिन यहाँ पे वॉलेटिलिटी कम है, इसलिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, ऑप्शंस बाइंग करना अवॉइड करेंगे। अब हमें ऑप्शंस बाइंग करना कब है, तो जब भी यहाँ पे रेंज बाउंड मूव देखने को मिलता है तो उसके बाद क्या आता है, उसके बाद ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन आएगा, यानी इसके बाद प्राइस आइदर आपका मेजर अपसाइड मूव दिखाएगा या मेजर डाउनसाइड मूव दिखाएगा। तो जब भी ये रेंज बाउंड मूव दिखे उसके बाद आपको तैयारी रहना है कि जैसे हमें ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन देखने को मिलेगा। यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि कब मिलेगा इसके बारे में हमें आइडिया नहीं मिल पाता, लेकिन कभी भी मिल सकता है, आपको हमेशा तैयारी करके रखना है। तो जब भी मिले उसके बाद हम बड़ा मूव देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये डाउन साइड की तरफ मिला है, इसके बाद क्या कर सकते हैं, यहाँ पे आप पुट ऑप्शंस बाई करके अच्छा खासा प्रॉफिट बना सकते हैं। तो ये रेंज बाउंड मूव ज़्यादा देर तक नहीं रहता है, लेकिन इसके बाद हमें वॉलेटिलिटी आएगा मार्केट में और उस वॉलेटिलिटी का फायदा उठा के हम ऑप्शंस बाइंग कर सकते हैं। तो रेंज बाउंड मूव के बाद हमें क्या करना है, ऑप्शंस बाइंग करना। जब तक रेंज बाउंड मूव दिखे तब तक ऑप्शंस बाइंग नहीं करना। तो उम्मीद करते हैं कि कब आपको ऑप्शंस बाइंग करना कब नहीं करना, ये बॉलिंजर बैंड के बेसिस पे आप आसानी से डिसाइड कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम एक और एग्जाम्पल देखते हैं। देख सकते हैं हम एल एन टी के 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे आ गए। तो यहाँ पे हम डिफरेंट टाइम फ्रेम लिए क्योंकि हम ऑप्शंस ट्रेडिंग में डिफरेंट टाइम फ्रेम का इस्तेमाल करते हैं। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी आपका बॉलिंजर बैंड का जो रेंज है वो काफ़ी नैरो हो गया और ये 15 मिनट टाइम फ्रेम का है, मतलब सिर्फ लगभग वन आवर के लिए ही हुआ है। तो इस वन आवर में क्या करना, ऑप्शंस बाइंग अवॉइड करना है। इस वन आवर में जो भी लोग ऑप्शंस बाइंग किए होंगे उनका प्रीमियम तेजी से डिके होगा और एज ए रिजल्ट अगर मार्केट उनके फेवर में भी थोड़ा बहुत जाएगा फिर भी उनको प्रॉफिट नहीं मिलेगा। इसके बाद हमें क्या वेट करना, ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन के लिए वेट करना। और यहाँ पे देखिए ब्रेकआउट आया है, तो ऐसे में हम कॉल ऑप्शंस बाई कर सकते हैं। अब स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन कैसे करना, कौन सा कॉल ऑप्शंस बाई करना, उसके ऊपर हमने ऑलरेडी सेपरेट वीडियो बना रखा है। एक ही कंटेंट हम बार बार रिपीट नहीं करेंगे क्योंकि वीडियो का लेंथ ज़्यादा हो जाता है। वैसे ही जब आपको कभी भी बॉलिंजर बैंड में रेंज उसका पतला दिखे तो आपको ऑप्शंस बाइंग करना अवॉइड करना है। तो पहला वॉलेटिलिटी के बेसिस पे कब हमें ऑप्शंस में ट्रेड लेना है और कब हमें ऑप्शंस में ट्रेड नहीं लेना है, यह कॉन्सेप्ट उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। उससे पहले यहाँ पे एक और चीज़ आपको बताना चाहूँगा, अगर आप ऑप्शंस ट्रेडिंग के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन चाहते हैं फ्रॉम बेसिक टू एडवांस, तो उसके लिए हमने सेपरेट कोर्स बना रखा जिसको आप इनरोल कर सकते हैं। उसके लिए आपको हमारा mobile app equity to community download करना होगा, वो प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, नहीं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। और वहाँ पे आपको ऑप्शन से related from basic to advance सारा कुछ मिल जाएगा। ऑप्शन से रिलेटेड जितने भी ट्रेडिंग STRATEGY है वो भी मिल जाएगा। यानी उस कोर्स को देखने के बाद आप OPTION TRADING में एज ए इंडिपेंडेंट ट्रेडर काम कर सकते हैं, खुद से अपना ट्रेडिंग डिसीजंस ले सकते हैं। ट्रेडिंग डिसीजंस लेने के लिए किसी और की हेल्प की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो अगर आप ऑप्शंस के बारे में सीखना चाहते हैं उस कोर्स को जरूर इनरोल कीजिए। और स्टॉक मार्केट से रिगार्डिंग जितने और भी कोर्स हैं उन सब के बारे में भी वहाँ पे आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। उन सब कोर्स में भी जो भी आपको बेहतरीन लगेगा उस कोर्स के लिए भी आप इनरोल कर सकते हैं। लेकिन ऑप्शंस वाला कोर्स काफ़ी स्पेशली हमने डिजाइन किया है, बिगनर से लेके एडवांस लेवल तक सारा कुछ वहाँ पे बताया गया है। तो यहाँ पे अब हम दूसरे कॉन्सेप्ट पे आते हैं और देखते हैं जो हम इंडिया विक्स के बेसिस पे कैसे हम पता कर सके कब हमें ऑप्शंस में ट्रेड लेना है और कब हमें ट्रेड नहीं लेना है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, हम डायरेक्ट इंडिया विक्स के चार्ट पे ही आते हैं और इंडिया विक्स का चार्ट आप कभी भी देख सकते हैं, कहीं भी देख सकते हैं, सारे ब्रोकरेज के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में अवेलेबल रहता है। आपको यहाँ पे ये टाइप करना I N D I India VIX, इसका चार्ट आपको दिख जाएगा और इसका चार्ट आप डिफरेंट टाइम फ्रेम में भी देख सकते हैं। इसको भी आप जो भी टाइम फ्रेम सुटेबल लग रहा है वहाँ पे आप जाके ट्रेड कर सकते हैं या फिर इसको देख सकते हैं। तो अब इसमें कब हमें ऑप्शंस बाइंग करना है इसके बेसिस पे, तो जब इंडिया विक्स आपको काफ़ी हायर लेवल पे दिखे तो इस टाइम पे आपको क्या करना है, ऑप्शंस बाइंग अवॉइड करना है। अब बहुत सारे लोग यहाँ पे ऑब्जेक्शन हो रहा होगा कि जब विक्स हाई रहता है तो वहाँ पे वॉलेटिलिटी हमें ज़्यादा देखने को मिलता है। हाँ सही बात है, वॉलेटिलिटी ज़्यादा देखने को मिलता है और ऑप्शंस ट्रेडिंग के लिए स्पेशली ऑप्शंस बाइंग के लिए वॉलेटिलिटी चाहिए। लेकिन जब ये ऑलरेडी आपका हाई पे पहुंच चुका है और आपने यहाँ पे लेट आइडेंटिफाई किया है तो क्या होगा, उसके बाद कभी भी ये नीचे साइड की तरफ गिर सकता है। अगर ये यहाँ से नीचे गिरा तो क्या होगा, जो प्रीमियम है वो क्या होगा, काफ़ी तेजी से डिके करेगा। एज ए रिजल्ट यहाँ पे टाइम वैल्यू काफ़ी तेजी से डिक्रीज करेगा, मार्केट आपके फेवर में भी जा रहा, फिर भी आपको प्रॉफिट नहीं होगा क्योंकि टाइम वैल्यू काफ़ी तेजी से डिके कर रहा है। इसलिए हमें इस पोर्शन पे, और जब आपका विक्स नीचे आ रहा हो तो उस टाइम पे भी क्या करना है, OPTION BUYING को अवॉइड करना, यानी दो टाइम पे अवॉइड करना है, जब ये आपका ऑलरेडी ऊपर के लेवल पे पहुंच चुका और आप लेट आइडेंटिफाई कर रहे हैं, और जब ये नीचे आ रहा हो उस टाइम पे OPTION BUYING अवॉइड करना। तो हमें OPTION BUYING करना कब है, इंडिया विक्स को अगर हम यूज करते हैं तो जब आपका इंडिया विक्स ऊपर जा रहा हो, जैसे अगर हम इसको यहाँ पे आइडेंटिफाई कर ले, यहाँ पे या फिर यहाँ पे, तो इस पार्टिकुलर टाइम में क्या हो रहा है, इंडिया विक्स आपका इंक्रीज कर रहा, ऊपर जा रहा है। तो ये परफेक्ट टाइम होता है जिस टाइम पे हमें क्या करना है, OPTION BUYING में ट्रेड करना है, जिस टाइम पे हमें OPTION BUYING करना है। तो OPTION BUYING कब करना है, जब आपका इंडिया विक्स इंक्रीज कर रहा हो, या फिर अगर ऊपर भी पहुंचा है तो जस्ट जस्ट अगर ऊपर पहुंचा है, ऊपर पहुंचते ही हमने आइडेंटिफाई कर लिया, तो उस टाइम पे भी आप OPTION BUYING में ट्रेड ले सकते हैं, OPTION BUYING कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे ऑलरेडी पहुंच चुका और हम इस पार्टिकुलर टाइम पे आइडेंटिफाई कर रहे हैं तो हम यहाँ पे ट्रेड नहीं लेंगे। यानी अगर आप उसको ऊपर जाता हुआ नहीं देखे हैं और ऊपर जाने के बाद अगर वो एक पार्टिकुलर रेंज में दिखा दिया या फिर दो कैंडल सेम टॉप बना दिया, तो उस टाइम पे आपको OPTION BUYING नहीं करना है। तो बेहतरीन टाइम होता है कि जब आपका विक्स नीचे से ऊपर जाना स्टार्ट करे तो वो परफेक्ट टाइम होता है जहां पे हमें OPTION BUYING करना है। अदरवाइज दूसरे सारे जगहों पे OPTION BUYING अवॉइड करना अगर आप इंडिया विक्स की माने तो। तो बाकी आप इसको अगर आप फॉलो करते हैं तो काफ़ी हद तक OPTION BUYING में जो टाइम डिके का जो सबसे बड़ा डिसएडवांटेज होता है वो डिसएडवांटेज आपके सामने नहीं रहेगा। आप कभी भी टाइम डिके के कारण लॉस में नहीं जाएंगे, लॉस में नहीं रहेंगे। तो इस दो चीज़ को आपको काफ़ी स्ट्रिक्टली फॉलो करना, इंडिया विक्स और आपको जो भी ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं, चाहे वो स्टॉक्स हो या nifty हो, बैंक nifty हो, उसमें बॉलिंजर बैंड ऐड करके आप भी देख सकते हैं कब हमें OPTION BUYING करना और कब हमें OPTION BUYING नहीं करना। सो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इंकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन नहीं दबाया प्लीज़ बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए ताकि जब भी अपना नेक्स्ट वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप वीडियो को मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।